नमस्कार, SA news की डेली बुलेटिन में आपका स्वागत है और शुरुआत करते हैं देश दुनिया की खास खबरों के साथ।
भारत और भूटान मिलकर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट को देंगे अंजाम। भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर और उनके समकक्ष भूटान के विदेश मंत्री टाडी दोरजी ने एक समझौते पर किए हस्ताक्षर।
नागालैंड में 15 जुलाई तक रहेगा लॉकडाउन। सरकार ने कोरोना संक्रमण पर लगाम लगाने के लिए लिया फैसला। राज्य में अब तक देखे गए 400 से अधिक केस।
देश में कोरोना वायरस के सबसे ज्यादा केस के साथ महाराष्ट्र में 31 जुलाई तक बढ़ाया गया लॉकडाउन। उद्धव सरकार ने लिया लॉकडाउन बढ़ाने का फैसला। हालांकि इस बार रियायतों के साथ जरूरती चीजों की दुकानें खोलने की दी है अनुमति।
बिहार कैबिनेट में कोरोना की हुई एंट्री। मंत्री विनोद कुमार सिंह और उनकी पत्नी पाए गए कोरोना संक्रमित। इससे पहले भी दरभंगा के भाजपा विधायक जिबेश कुमार मिश्रा पाए गए थे कोरोना पॉजिटिव।
दिल्ली के LNJP अस्पताल के वरिष्ठ डॉक्टर व कोरोना योद्धा डॉक्टर असीम गुप्ता की कोरोना संक्रमण से हुई मौत। सीएम केजरीवाल ने परिजनों को 1 करोड़ रुपए देने का किया फैसला।
अनलॉक 2.0 में मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में 90 दिनों के बाद शुरू हुई अदालती कार्रवाई। हाईकोर्ट के जनरल रजिस्ट्रार ने आधे दिन तक काम करने की दी अनुमति।
कर्नाटक बोर्ड एग्जाम देने के बाद एक छात्र आया कोरोना की चपेट में। वहीं राजस्थान में परीक्षाएं रद्द कराने को सुप्रीम कोर्ट पहुंचे लोग। लोगों का कहना है कि महामारी के चलते छात्र छात्राओं के मन में हो सकती है कई तरह की चीजें, ऐसे में उनकी परीक्षा लेना जायज नहीं।
तमिलनाडु सरकार ने एक पिता पुत्र की मौत के मामले में की जांच सीबीआई से कराने का किया निर्णय। दोनों की मौत कथित तौर पर पुलिस उत्पीड़न के कारण होने का दावा।
भारत चीन के बीच चल रहे सीमा विवाद को देखते हुए चीनी उत्पादों का बहिष्कार करने को तैयार हुई दिल्ली यूनिवर्सिटी। छात्रों ने कहा कि देश भर के विश्वविद्यालयों को चीनी प्रोडक्ट्स का बहिष्कार करने को करेंगे जागरूक।
कोरोना महामारी और लॉकडाउन से देश भर में मंदी और बेरोजगारी का सिलसिला है जारी। उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में एक शख्स ने पत्नी को 100 रुपए न दे पाने पर ट्रेन से कटकर की आत्महत्या।
उत्तर प्रदेश में योगी सरकार मेरठ मंडल में 1 से 7 जुलाई तक चलाएगी विशेष मेडिकल स्क्रीनिंग का अभियान। साथ ही सीएम ने प्रदेश की सभी औद्योगिक इकाइयों में कोविड हेल्प डेस्क स्थापित करने के लिए अधिकारियों को दिए निर्देश।
एमपी के राज्यपाल लालजी टंडन की हालत हुई स्थिर। 11 जून से अस्पताल में है भर्ती। हालांकि लालजी टंडन की कोरोना रिपोर्ट पाई गई थी निगेटिव।
दिल्ली के करोल बाग में कोरोना संक्रमित एक ITBP के जवान ने की खुदकुशी। जवान ने सरकारी राइफल से खुद को मारी गोली। हालांकि खुदकुशी की वजह अभी तक साफ नहीं हो पाई है, पुलिस कर रही है जांच।
पश्चिम बंगाल में कोरोना को लेकर घर घर सर्वे का काम हुआ शुरू। प्रदेश में कोरोना वॉरियर्स के सम्मान में 1 जुलाई डॉक्टर्स डे पर ममता बनर्जी ने किया आधे दिन की छुट्टी का ऐलान। सीएम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में राज्य के घरेलू उड़ानों और मेट्रो सेवाओं को सुचारू करने पर दिखाई हरी झंडी।
चीन में एक बार फिर कोरोना वायरस ने पकड़ी रफ्तार। बीजिंग के करीबी शहर में सरकार ने जारी की वुहान जैसी सख्ती। कोरोना मामले के नए क्लस्टर में सिर्फ सी फूड मार्केट में ही मिले 11 मरीज।
अमेरिका के एक्शन पर चीन ने दिखाया रिएक्शन। अमेरिका के चीनी लोगों के वीजा पर पाबंदी के बाद चीन ने भी लगाई अमेरिकी लोगों के वीजा पर पाबंदी।
मुंबई में अब मास्क पहनना हुआ अनिवार्य, अब घर से बाहर निकलते ही मास्क लगाना होगा कंपलसरी। सरकार ने शहर में जारी किए सख्त आदेश, अब नियम तोड़ने पर 1000 रुपये का लगेगा जुर्माना।
sant rampal ji के शिष्य लगातार देश हित में अपना योगदान देते रहते हैं। दहेज मुक्त भारत अभियान के तहत मध्य प्रदेश के जबलपुर में एक अनोखा विवाह हुआ। दुल्हन नंदिनी निवासी भिंड, जो कि मध्य प्रदेश हाईकोर्ट जबलपुर में कार्यरत है। वहीं दूल्हा विजय निवासी जबलपुर पना जिले में सरकारी विभाग पटवारी के पद पर कार्यरत है। इस जोड़े का विवाह बहुत ही सादगी से 17 मिनट में संपन्न हुआ। इसी तरह एक जोड़े का विवाह मध्य प्रदेश के शिवपुरी में हुआ। लड़का पंकज प्रजापति इंजीनियर, बिना बैंड बाजा बारात के लड़की रितु प्रजापति को ब्याह कर ले गया। इस सादगी भरी शादी से दोनों परिवार खुश हैं। इसी तरह से ग्वालियर में भी एमटेक किया हुआ लड़का और बीएससी बीएड पास लड़की, दोनों शिक्षित जोड़ों ने बिना दहेज शादी करके समाज को दिया संदेश। साथ ही बताया कि यदि सारी दुनिया sant rampal ji महाराज के बताए अनुसार नियमों पर चले तो जल्द ही पृथ्वी स्वर्ग समान बन जाएगी।
चीनी प्रोडक्ट्स के बहिष्कार के कार्य में आई तीव्रता। भारत में tiktok, यूसी ब्राउजर और शेयर it समेत 59 चीनी apps पर लगा बैन। केंद्रीय सरकार ने देश में एप्पल और एंड्रॉयड मोबाइल apps के साथ ब्राउजर बेस्ड साइट को भी किया बैन।
बांग्लादेश में नौका डूबने से 32 लोगों की हुई मौत। नौका में कुल 100 लोग थे सवार, जिसमें से कई लोग हादसे में हुए लापता। देश में कई शिपयार्ड में खराब सुरक्षा मानकों के कारण होते रहते हैं नौका हादसे।
अफगानिस्तान में एक बार फिर हुआ बम ब्लास्ट। दक्षिणी अफगानिस्तान के हेलमंद प्रांत के एक व्यस्त बाजार में हुआ कार बम विस्फोट। हादसे में एक महिला और 2 बच्चों सहित 23 लोगों की हुई मौत।
ईरान ने अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप की गिरफ्तारी के लिए जारी किया वारंट। बगदाद में ड्रोन हमले से जनरल सुलेमानी की मौत पर ट्रंप समेत 36 लोगों को गिरफ्तार करने के लिए ईरान ने इंटरपोल से मांगी मदद।
और आज का सवाल, सरकार ने 59 चीनी apps को बंद कर दिया है। अब इन apps को प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं कर सकते। सरकार के द्वारा उठाए गए इस कदम से भारत को क्या फायदा होगा? अपना जवाब कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। धन्यवाद।